सब्सक्राइब करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे यूटूब चनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको नहीं नहीं अप्डेट्स मिलते रहें फ्रेंड्स सुमो कोल टेबलेट एलकेम कंपनी की बेश्ट टेबलेट हैं इसकी फ्राइज हैं 34 रुपे वहीं इसका कंपोजिशन होता है परस्ट्रामोल, फिनाल अफ्रें, केफेन, डिफेन हैडरमाइन वहीं बात कर अगर इसके यूज़ेस की तो ये सर्दी, गले में खरा इसकास, बुखार आना, बदन दर्ध, हांद पेर दर्ध, सरदर्ध, नजल कंजयक्शन, और छीखन आदी के यूज़ में दी जाती है ये बेश्ट एंटिकोल टेबलेट हैं अगर फिसके फास्ट काम करती हैं क्योंकि दूसरी एंटिकोल टेबलेट में पेरस्टामोल 325 mg होते हैं, जबकि इसमें पेरस्टामोल की मातरा 5 mg होती है, ये सर्दी, जुखाम, बुखार में सबसे ज़्यादा इस्तिमाल कीजने ले टेबलेट हैं, जो आपको सभी medical store और online मिल जाएगी, इस टेबलेट के यूज के समय इतना जरूर ध्यान रखें कि कोई दूसरी पेरस्टामोल टेबलेट ना ले, क्योंकि उससे पेरस्टामोल का ओर्डो दो देगा और आपको फिर गहरी नीद भी आ सकते हैं, इसके अलाव भी इस टेबलेट पे warning दी गई हैं कि पेरस्टामोल के ओर्डो से आपके लिवर पर प्रभाव पड़ सकता हैं और आपके गले, मुह पे सूजन भी आ सकते हैं, सांस लेने में तकलिव हो सकते हैं और रेसेज भी हो सकते हैं इस टेबलेट का यूज आप अपने डाक्टर के सला के अनुसार करें और इस टेबलेट का यूज आप गले में दर्द, कान में दर्द या अगर दात में दर्द हो रहा हैं तब भी आप इसका यूज कर सकते हो, आपको इसके यूज से फाइदा जरूर मिलेगा अगर आपको इस टेबलेट के यूज के बाद भी फाइदा नहीं मिल रहा है तो आप इस टेबलेट के साथ एंटिबाडिक्स टेबलेट भी ले सकते हो ये सुमो कोल टेबलेट बहुत ही पापुलर टेबलेट है इसके इतने शांदा अलेज़ड मिलने के कारण ही यह best selling tablet है इस tablet को आप pregnant lady को देने से पहले अपने डाक्टर से consult जरूर करें और उनके कहे नुसार उनके prescribe पर ही दे अगर बात करें इस tablet के dose की तो इस tablet का जो समाने dose है वो एक-एक tablet सुबसाम खाना खाने के बाद या फिर सरदी और वुखार ज़्यादा है तो आप इसे दिन में तीन बार भी ले सकते हो खाना खाने के बाद में और अगर आप इसका यूज़ अपने डाक्टर के सला के अनुसार करें तो ज़्यादा बेतर रहेगा वहीं बात करें अगर इसके साइड इफेक्ट की तो इसके जो कामन साइड इफेक्ट हैं वहीं कब्ज होना, उल्टी होना, चक्कर आना या फिर स्लिपिनेस अगर इसके अलाव भी अगर आपको कोई दूसरी अदर साइड इफेक्ट नजर आते हैं तो इस टेबलेट का यूज बंद करें और अपने डाक्टर से कंसल्ट करें तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको सुमो को टेबलेट का रिवीव अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें थेंक्यू